Hello friends, welcome to government job information. तो फ्रेंड्स, न्यू NOFICATION out हुआ है FSSAI की तरफ से। तो चलिए इसके बारे में हम लोग डिटेल्स जानते हैं। और डिटेल्स जानने से पहले अगर इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, बिकॉज मैं आपके लिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड NOFICATION लाते रहता हूँ। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए इसके अबाउट हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, exam name food safety and standard authority of India, okay, and इसमें टोटल वैकेंसी 254 है, ओके, दो सौ चौवन पोस्ट है। तो इसमें पोस्ट ग्रुप ए और अदर पोस्ट भी हैं, और ये जो कैटेगरी, जॉब कैटेगरी है वो गवर्नमेंट जॉब है, ओके, गवर्नमेंट जॉब है। और recruitment basis direct recruitment and selection process CBT और प्लस इंटरव्यू। तो जॉब लोकेशन आप लोग का ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी हो सकता है। तो सैलरी लेवल जो है वो 4 लेवल से हायर लेवल तक रहेगा, ओके, 13 लेवल तक। तो चलिए इसके अबाउट हम लोग और भी डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, 8 अक्टूबर से इस लिंक को एक्टिव किया जाएगा इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ओके, एंड लास्ट डेट 7 नवंबर 2021 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग को एक महीना का टाइम दिया गया है, सो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द अप्लाई करें। और एडमिट कार्ड का डेट अभी मेंशन नहीं किया गया है, ओके। तो वैकेंसी डिटेल्स देखते हैं हम लोग कि कौन से कैटेगरी के लिए कितने वैकेंसीज है, सॉरी कौन से पोस्ट के लिए कितने वैकेंसीज है। तो देखिए, ग्रुप ए के बारे में हम लोग सबसे पहले आते हैं। तो ग्रुप ए में टोटल वैकेंसी 21 पोस्ट है, ओके, 21 पोस्ट है। तो देखिए, deputy manager, deputy manager journalism और मास कम्युनिकेशन और पब्लिक रिलेशन के लिए 5 पोस्ट है, एंड डेप्यूटी मैनेजर मार्केटिंग के लिए 1 पोस्ट है, एंड असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल के लिए 9 पोस्ट है, assistant director admin and finance के लिए 5 पोस्ट है, असिस्टेंट डायरेक्टर लीगल के लिए 1 पोस्ट है। तो अब अदर पोस्ट में हम लोग आते हैं ग्रुप ए को छोड़ करके, ओके। तो टेक्निकल, टेक्निकल ऑफिसर में टोटल पोस्ट 125 है। सेंट्रल ऑफिसर फूड सेफ्टी में फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए 37 पोस्ट है। असिस्टेंट मैनेजर आईटी के लिए 4 पोस्ट है। असिस्टेंट मैनेजर जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन और पब्लिक रिलेशन के लिए 2 पोस्ट है, okay. And assistant manager social work, social work, psychology, labour and social welfare, library science के लिए 2 पोस्ट है। असिस्टेंट के लिए 33 पोस्ट है। हिंदी ट्रांसलेटर के लिए 1 पोस्ट है एंड पर्सनल असिस्टेंट के लिए 19 पोस्ट है। आईटी असिस्टेंट के लिए 3 पोस्ट है। जूनियर असिस्टेंट ग्रेड 1 के लिए 3 पोस्ट है और इसमें टोटल वैकेंसीज 254 है, ओके। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए कितने क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो चलिए देखिए, तो एप्लीकेशन फ़ी हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फ़ी कितना लगेगा। तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फ़ी एक हज़ार है, ओके, और इंटीमेशन इंटीमेशन चार्ज पाँच सौ रुपया है। तो टोटल चार्ज आप लोग को पंद्रह सौ रुपये लगेंगे, okay, one hundred fifty rupees. And S T और एस सी कैंडिडेट्स को और वुमेन और P W B D candidates को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए पैसा नहीं लगेगा, ओके, बट यहाँ पर इंटीमेशन चार्ज का पाँच सौ रुपया आपसे भी लिया जाएगा, ओके, तो पाँच सौ रुपया आपको पे करने होंगे। एंड देखिए इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं हम लोग और एज लिमिट कितना होना चाहिए। तो देखिए deputy deputy manager, assistant director technical, assistant director food analyst के लिए अपर एज अपर एज पैंतीस होना चाहिए, okay, upper age maximum age पैंतीस होना चाहिए, okay. And assistant assistant manager, assistant manager IT assistant के लिए और Hindi translate, personal assistant, IT assistant, technical officer and general food safety officer के लिए इसमें अपर एज थर्टी ईयर होना चाहिए, ओके। एंड थर्टी ईयर से ज़्यादा आपको एज हो रहा आपका, then आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ओके। अगर आपका एज बीस बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस इस तरह का एज हो रहा तीस तक, then आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, okay. And junior assistant grade one के लिए हम लोग देखते हैं, इसके लिए अपर एज पच्चीस साल हो है, ओके, मैक्सिमम एज पच्चीस साल। अगर आप पच्चीस साल के नीचे में एज आपका है अठारह साल, उन्नीस साल, बीस साल, then आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ओके। अब हम लोग देखते हैं क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए कौन से पोस्ट के लिए। तो देखिए डेप्यूटी मैनेजर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, ओके, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और डिप्लोमा होना चाहिए, full time course, okay, in journalism और mass communication, public relation and MBA with specialization in marketing from the recognise university, okay. Mass communication और पब्लिक रिलेशन और एमबीए का क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल के लिए हम लोग देखते हैं एमटेक होना चाहिए, okay, and PG diploma होना चाहिए and BE and BTech आप किए हैं, then आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, ओके। एंड असिस्टेंट डायरेक्टर में आते हैं तो इसमें बैचलर्स डिग्री होना चाहिए, ओके, एंड सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस भी इसमें मांगा गया है, एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और विजिलेंस एंड अकाउंट मैटर्स। तो देखिए इसमें डिग्री ऑफ लॉ, लॉ का भी डिग्री होना चाहिए, ओके, एंड and research institution और university, public sector undertaking, law firms. तो देखिए अगर आपके पास लॉ का डिग्री है देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तो टेक्निकल ऑफिसर के लिए आते हैं तो इसके लिए क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए मास्टर डिग्री होना चाहिए। अगर आप मास्टर डिग्री किए हैं, एमएससी किए हैं, ओके, विथ केमिस्ट्री के साथ एंड बायोकेमिस्ट्री के साथ, food technology and science and technology के साथ आप किए हैं, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, एंड बीए किए हैं, बीई, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। बीटेक किए हैं इन फूड टेक्नोलॉजी में, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, और पीजी किए हैं, पीजी डिप्लोमा किए हैं, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। Okay, in food safety and food science course के साथ। Okay, and central food safety officer के लिए देखिए qualification degree in food technology, degree होना चाहिए फूड टेक्नोलॉजी में। ओके, एंड डायरी टेक्नोलॉजी और बायो, बायोटेक्नोलॉजी, ऑयल टेक्नोलॉजी और agriculture science and veterinary science and biochemistry, biochemistry, microbiology and और मास्टर्स डिग्री इन केमिकल और degree in medicine. Okay, and अगर आप ये सब डिग्री किए हैं, ओके, केमिस्ट्री के साथ अगर आप डिग्री लिए हैं या फिर बायोटेक्नोलॉजी के साथ, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, तो फूड एनालिस्ट में आते हैं तो इसके लिए क्वालिफिकेशन मास्टर्स डिग्री होना चाहिए केमिस्ट्री के साथ, ओके, या फिर बायोकेमिस्ट्री के साथ और डायरी केमिस्ट्री के साथ और फूड, फूड टेक्नोलॉजी के साथ, फूड साइंस टेक्नोलॉजी के साथ अगर आपके पास डिग्री है देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, एंड असिस्टेंट मैनेजर में आते हैं तो असिस्टेंट मैनेजर में पीजी होना चाहिए, पीजी का डिग्री होना चाहिए, ओके, पोस्ट ग्रेजुएशन का, एंड डिप्लोमा के पास भी, डिप्लोमा का भी डिग्री आपके पास है, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। इन जर्नलिज्म, जर्नलिज्म में ही होना चाहिए, ओके, एंड मास कम्युनिकेशन या फिर पब्लिक रिलेशन, ओके, एंड देखिए पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए सोशल वर्क एंड साइकोलॉजी के, साइकोलॉजी के साथ अगर आप डिप्लोमा किए हैं या फिर डिग्री किए हैं, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, एंड देखिए bachelor's degree and library science के लिए भी आप एलिजिबल हैं। तो देखिए असिस्टेंट मैनेजर के लिए, असिस्टेंट मैनेजर आईटी सेक्टर में तो बीटेक होना ज़रूरी है, एमटेक होना ज़रूरी है इन कंप्यूटर साइंस। ओके, अगर आप कंप्यूटर साइंस से अगर आप बीटेक किए हैं, एमटेक किए हैं, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। Okay, and bachelor's degree and with five year का, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। ओके, तो चलिए अब हम लोग आते हैं हिंदी ट्रांसलेटर के लिए। तो हिंदी ट्रांसलेटर के लिए देखिए मास्टर डिग्री होना चाहिए इन हिंदी, हिंदी में मास्टर डिग्री होना चाहिए और इंग्लिश में भी मास्टर डिग्री होना चाहिए, okay, as a compulsory subject, ये कंपलसरी सब्जेक्ट है। And master degree in any other subject English and Hindi से अगर आप मास्टर डिग्री किए हैं हिंदी लिटरेचर से या फिर इंग्लिश से, then आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, एंड प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए हम लोग आते हैं तो प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री होना चाहिए फ्रॉम अ यूनिवर्सिटी, कोई एक यूनिवर्सिटी से आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए। एंड यहाँ पर कंडीशन है कि eighty word, eighty word per minute typing, typing होना चाहिए, okay, shorthand, and forty word, forty word per minute होना चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज में, okay, and thirty five word per minute Hindi में होना चाहिए, ओके, एंड then आप एंड एम एस ऑफिस भी आपको आना चाहिए और इंटरनेट भी आना चाहिए, ओके। Then अगर आपको ये सब आता है then आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। एंड I T assistant के लिए, तो I T assistant के लिए बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री होना चाहिए, ओके, एंड पीजी डिप्लोमा होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए, ओके, then आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। एंड जूनियर असिस्टेंट के लिए, एक जूनियर असिस्टेंट ग्रेड वन के लिए आता है, तो ग्रेड वन के लिए आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से ट्वेल्थ पास किए हैं साइंस स्ट्रीम से, कॉमर्स बैकग्राउंड से, then आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ओके। तो इसमें हम लोग सिलेक्शन प्रोसीजर जानते हैं कि आप में आप सिलेक्शन किस तरह से ले सकते हैं, कौन से पोस्ट के लिए। तो देखिए सभी पोस्ट के लिए अलग-अलग सिलेक्शन प्रोसीजर बनाया गया है, ओके। तो चलिए अभी हम लोग सिलेक्शन प्रोसेस देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं फूड एनालिस्ट के लिए। अगर आप फूड एनालिस्ट के लिए अप्लाई किए हैं then आपका एक रिटन एग्जाम होगा और प्लस में इंटरव्यू होगा, ओके। रिटन एग्जाम में रिटन टेस्ट होगा एंड एक इंटरव्यू होगा। तो देखिए टेक्निकल ऑफिसर में अगर आप अप्लाई किए हैं तो आपका दो सीबीटी टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दो होगा, स्टेज वन स्टेज टू, और इसमें किसी भी तरह का इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा, okay. Central food safety officer के लिए इसमें भी सेम कंडीशन है, okay, stage one stage two का एग्ज़ाम आपसे लिया जाएगा। असिस्टेंट मैनेजर आईटी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं then सीबीटी वन और टू का एग्ज़ाम देना होगा। Assistant manager stage one stage two आप लोग को एग्ज़ाम देना होगा, ओके, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। एंड हिंदी ट्रांसलेटर के लिए only one exam, okay, only one exam होगा और किसी भी तरह का इंटरव्यू नहीं होगा। असिस्टेंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं then CBT computer based test एक एग्ज़ाम होगा और किसी भी तरह का इंटरव्यू नहीं होगा, ओके, और स्टेज टू भी नहीं होगा इसमें। एंड पर्सनल असिस्टेंट के लिए CBT and proficiency in shorthand typing आना चाहिए, ओके। एंड देखिए आईटी असिस्टेंट के लिए आप अप्लाई करते हैं तो इसमें आप लोग को एक एग्जाम देना होगा। जूनियर असिस्टेंट ग्रेड वन के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं देन आपको वन एग्जाम देना होगा, ओके। एंड असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं then CBT stage one and stage two प्लस इंटरव्यू देना होगा। एंड असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं देन आपको स्टेज वन, स्टेज टू और प्लस में इंटरव्यू देना होगा। And similarly assistant director technical के लिए स्टेज वन, स्टेज टू और प्लस इंटरव्यू देना होगा। एंड डेप्यूटी मैनेजर के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं then C B T stage one, stage two and plus interview, interview देना होगा। और डिप्टी मैनेजर आप तो जानते ही होंगे, I hope आप लोग जानते ही होंगे कि डिप्टी मैनेजर कितना बड़ा पोस्ट होता है। सो आपको डायरेक्टली यहाँ पे डिप्टी मैनेजर में ज्वाइनिंग मिल जाएगा। ओके, सो आपका इस तरह से क्वालिटी भी तो होना चाहिए, तभी तो आपको डिप्टी मैनेजर बनाया जाएगा। ओके, तो चलिए अभी हम लोग एग्ज़ाम पैटर्न को समझते हैं कि इसमें किस तरह का एग्ज़ाम क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए अभी हम लोग देखते हैं सबसे पहले technical officer and central food safety officer के लिए। तो देखिए आप लोग को जनरल इंटेलिजेंस से क्वेश्चन पूछा जाएगा पाँच क्वेश्चन। ओके, जनरल अवेयरनेस से पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। इंग्लिश लैंग्वेज पे आप और कॉम्प्रहेंसिव से कॉम्प्रहेंशन से आप लोग को पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। कंप्यूटर लिटरेसी से दस question and Indian and international food law से आप लोग को पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Okay, and FSSAI role function and initiative a general understanding से आप लोग को पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड सब्जेक्ट मैटर नॉलेज पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल आप लोग को हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, one hundred question. Okay, and देखिए जूनियर असिस्टेंट के लिए आते हैं। ओके, जूनियर असिस्टेंट के लिए तो देखिए इसमें आप लोग को जनरल इंटेलिजेंस से बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से बीस क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज पे आप लोग को पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज पे पंद्रह, जनरल अवेयरनेस पे पच्चीस क्वेश्चन, कंप्यूटर लिटरेसी से आप लोग को दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे and role of role function in initiative से आप लोग को दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसमें भी हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, एंड हिंदी ट्रांसलेटर के लिए आते हैं। तो देखिए हिंदी ट्रांसलेटर में पेपर वन और पेपर टू होगा। तो देखिए जनरल हिंदी के लिए, ओके, एंड जनरल इंग्लिश के लिए, जनरल हिंदी या इंग्लिश दोनों में आप चूज कर सकते हैं आपको किस से एग्ज़ाम देना है, किस लैंग्वेज से। और सेकंड में आप लोग का translate and essay descriptive paper में आप लोग का होगा। ओके, आपको एसे लिखने बोला जाएगा। तो four question each having twenty five marks, तो चार क्वेश्चन होंगे जिसमें कि आप लोग को पच्चीस नंबर करके दिया जाएगा। ओके, अब हम लोग असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए आते हैं। तो असिस्टेंट डायरेक्टर में आप लोग को जनरल इंटेलिजेंस से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, एंड जनरल अवेयरनेस से आप लोग को पाँच question and English, English language and comprehension से पाँच क्वेश्चन, कंप्यूटर लिटरेसी से दस question, India, Indian and international food law से आप लोग को दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे and FSSAI का रोल और फन फन इनिशिएटिव से आप लोग को दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे एंड सब्जेक्ट मैटर नॉलेज से पचपन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल क्वेश्चन इसमें भी वन हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब हम लोग आते हैं असिस्टेंट मैनेजर आईटी में। तो देखिए जनरल इंटेलिजेंस से दस क्वेश्चन पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस से दस question, English language and comprehension से पाँच question, India and international food law से पाँच क्वेश्चन और रोल और फन फन एंड इनिशिएटिव से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएँगे एंड सब्जेक्ट मैटर नॉलेज से पैंसठ क्वेश्चन। तो टोटल आप लोग को हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएँगे। ओके, तो I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अभी हम लोग सिलेबस देखते हैं। तो सिलेबस को आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं। तो जनरल इंटेलिजेंस से देखिए आपको कैसे कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, कौन कौन से टॉपिक से, एनालॉजीज से, similarities and differences of space, visualization, relationship, concept, problem solving, analysis, okay, arithmetical number series, verbal and figure, classification, decision making, visual memory, judgement, discriminating observation, arithmetical reasoning and non verbal reasoning से आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, जनरल इंटेलिजेंस में। तो देखिए जनरल अवेयरनेस में आते हैं। तो जनरल अवेयरनेस में आपको इकोनॉमिक सीन से पूछे जाएँगे, हिस्ट्री से, कल्चर से, okay, culture and sports and scientific research से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, general politic including Indian constitution से भी क्वेश्चन पूछे जाएँगे, करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो ओके, जनरल अवेयरनेस के इतने सारे टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। और इंग्लिश लैंग्वेज में आते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में जनरल इंग्लिश पूछा जाएगा, फाइनल फाइंडिंग एरर, एरर को आपको चेक करने के लिए बोला जाएगा। Okay, and passage based question पूछे जाएँगे, idioms and phrases, direct indirect speech, sentence improvement, fill in the blanks पूछे जाएँगे, parajumbles, miscellaneous, okay, synonyms and antonyms, word substitution, spotting error in sentence, spelling error, okay, and grammar, noun, pronoun, adjective, verb, preposition, conjunction, okay, a an the का प्रयोग, आइडियम्स एंड फ्रेजेस पे क्वेश्चन पूछे जाएँगे इंग्लिश में। ओके, अब हम लोग कंप्यूटर लिटरेसी में आते हैं। तो देखिए एम एस ऑफिस का नॉलेज होना चाहिए। Okay, and Excel, power point का including basic commands, email, Google documents commonly, ये सब होना ही चाहिए। Okay, and WhatsApp, Facebook, Twitter etcetera का आपका नॉलेज होना ही चाहिए। तो देखिए आपका सैलरी कितना होगा। तो देखिए हम लोग सैलरी देखते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए कितना होगा। तो डेप्यूटी जनरल के लिए लेवल टेन का, लेवल टेन का सैलरी दिया जाएगा। ओके, तो इसमें लेवल टेन का सैलरी बहुत अच्छा खासा सैलरी होता है और यह पोस्ट भी बहुत बड़ा है। ओके, एंड देखिए असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल के लिए लेवल टेन, इसमें भी लेवल टेन का सैलरी दिया जाएगा। असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए लेवल टेन, असिस्टेंट ऑफिसर के लिए लेवल सेवन का सैलरी दिया जाएगा। एंड सेंट्रल फूड ऑफिसर के लिए भी लेवल सेवन का ऑफिसर दिया, सैलरी दिया जाएगा। एंड फूड एनालिस्ट के लिए लेवल टेन का सैलरी दिया जाएगा। असिस्टेंट आईटी मैनेजर के लिए लेवल सेवन का सैलरी दिया जाएगा। ओके, एंड असिस्टेंट के लिए देखिए लेवल सिक्स का सैलरी दिया जाएगा। ओके, एंड हिंदी ट्रांसलेटर के लिए लेवल सिक्स का, पर्सनल असिस्टेंट के लिए लेवल सिक्स का, आईटी असिस्टेंट के लिए लेवल सिक्स का, बट इसमें सिर्फ जूनियर असिस्टेंट को लेवल फोर का सैलरी मिलेगा। ओके, तो लेवल फोर का भी सैलरी कोई ख़राब नहीं होता है। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं कि एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर पड़ेगा। तो अपने अपने स्टेट के अकॉर्डिंग या फिर आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर आप आपको अपने स्टेट से आप देख सकते हैं। देखिए तो आगरा में सेंटर पड़ेगा। ओके, ये स्टेज वन का प्लेस है। ओके, तो अहमदाबाद, ओके, तो ये सब आप यहाँ से देख सकते हैं। ओके, तो इसको हो सके तो आप स्क्रीन शॉट ले लीजिए और अपना एड्रेस यहाँ से फाइंड आउट कीजिए। ओके, तो यहाँ पर बोकारो स्टील सिटी भी दे दिया गया है, चंडीगढ़ भी दे दिया गया है। ओके, चेन्नई, देहरादून, धनबाद, ओके, ढूले, तो देख सकते हैं यहाँ से आप लोग स्क्रीन शॉट ले लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो आई होप आप लोग ले लिए होंगे स्क्रीन शॉट। अब देखिए स्टेज टू के लिए, तो स्टेज टू के लिए आप लोग का सेंटर कहाँ पड़ेगा। तो स्टेज टू के लिए अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, ओके, कोलकाता, लखनऊ, मदुरई, मेरठ, मुंबई, पटना, रांची, शिमला, श्रीनगर, कोची, ओके, विजयवाड़ा, तो ये सारे सेंटर्स पड़ेंगे स्टेज टू के लिए। ओके, तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग को क्लियर हो गया होगा इस जॉब से रिगार्डिंग। ओके, और किसी भी तरह का आपको क्वेरी है देन आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ओके, एंड अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए इंटरेस्टेड है देन इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल लगा हो देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अपने फ्रेंड्सों में शेयर कर दीजिए और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। ओके, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।